नमस्कार कुछ उपाय करने से विसेश फल प्रिदान होता है अगर आप करजे से परेशान है लाग कोशिशों बाद भी आपका करजा नहीं उतर रहा है तो आप 11 मंगलवार वरत रखें और हर मंगलवार को हनुमान जी के दर्शन करने के लिए मंदिर में अवश्य चले मंगलवार की रात को सो बार हनुमान चालिसा का पाठ करें ऐसा करने से आपकी मनो कामना बहुत जल्द पूरी होगा हनुमान चालिसा पढ़ने से जितने भी आपके दोश हैं उनसे आपको बहुत जल्चुटकारा मिलेगा आपके घर में अगर भूत परेत का साया भी है तो वो बहुत जल्दी हट जायेगा मानसिक रूप से ऐस्वस्थ व्यक्ति की सेवा महीने में किसी भी एक दिन एक मंगलवार को करने से आपका मानसिक तनाव हमेशा के लिए दूर हो जायेगा मंगल या शनिवार के दिन हनुमान जी को चोला चड़ाएं और पान अर्पित करें ऐसा करने से आपके सारे बिगड़े काम बनने लगेंगे साल में किसी एक मंगलवार के दिन अपना खूंदान करें ऐसा करने से आप पूरे साल दुरगटनाओं से बचे रहेंगे पांच देशी घी की रोटी का मंगलवार को भोग लगाने से दुसमनों से मुक्ती मिलती है अगर आपके वेपार की व्रध्धी रुकी हुई है तो व्रध्धी के लिए सिंदूर के रंग का लंगोर मंगलवार को हनुमान जी को पहनाए इससे आपके वैपार में प्रद्धी होगी मंदिर की छट पर लाल रंग का जंडा लगा ऐसा करने से आपके सारे दुख मिट जाएंगे तो उमीद है दोस्तों ये जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो इसको अपने दोस्तों में अपने रिस्तेदारों में शेर करें लाइक करें सस्क्राइब करें आगे भी मैं कुछ ऐसी ही जानकारी लेकर आपके सामने फिर हाजर होगा तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों ध्यान रहे कि अगर आप ये पिरकिरिया करते हैं ये उपाय करते हैं तो आपको अंडा, मीट, मास, मसली इनसे आपको बहुत कोसुदूर रहना पड़ेगा धन्यवाद